आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं MNS NEWS LIVE, मैं हूं आपके साथ रोशनी। आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। दस साल की बच्ची से की थी अश्लीलता, फोन में गेम खेलने के बहाने कमरे में ले गया था दोषी। मुरथल थाना क्षेत्र की महिला ने नौ अगस्त दो हज़ार बीस को मुरथल थाना पुलिस को बताया था कि उनकी दस वर्षीय बेटी शाम को गोली में खेल रही थी और इसी दौरान पड़ोसी रहने वाला मूल रूप में बिहार में जिला भोजपुर में रहता था और बैतल का रिश्तेदार उनकी बेटी को मोबाइल में गेम खिलाने के बहाने कमरे में ले गया था। आरोपी ने वह उनकी बेटी से गेम को खिलाने के लिए बहाने से उसकी छेड़छाड़ की थी और अश्लीलता और अश्लील वाली हरकतें भी करता था, जिस पर उनकी बच्ची आरोप को दांत से काटकर उससे बचकर बाहर निकल आई थी। बच्ची ने बताया कि वह पुलिस से अवगत कराया था। पुलिस ने मामले में दस पॉक्सो एक्ट के तहत मुकदमा भी दर्ज किया है और मामले की कार्यवाही करते हुए पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी को अदालत में पेश किया गया है, जहां उसे जेल भी भेज दिया गया है। मामले की सूचनाई और सुनवाई के बाद ही ए एस जे सुरुचि अतरेजा ने सिंह ने बताया है कि अदालत के आरोपी को दोषी करार कर दिया है। अदालत ने मंगलवार को मामले में फैसला सुनाते हुए दोषी को दस पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है और सात साल की कैद और पचास हजार रुपए का जुर्माना भी दंडने के लिए बताया है और धारा तीन सौ चौपन के पाँच साल में कैद और बीस हजार रुपये जुर्माना भी सुनाया है और जुर्माना राशि में पचास हजार रुपये पीड़िता को देने के लिए भी आदेश दिए गए हैं। जुर्माना न देते पर एक साल अतिरिक्त कैद की सजा भी भुगतनी पड़ेगी। सौ शैतान से टकराएगा एक चट्टान, भोला में दूसरे टीजर में जबरदस्त एक्शन में दिखेंगे तब्बू और अजय देवगन। अजय देवगन ने अपने इंस्टाग्राम पर फिल्म का टीजर साझा करते हुए कैप्शन में लिखा है कि जब एक चट्टान से सौ शैतान टकराएगा। और इस अजय देवगन ने Tabu starrer film Bhola action drama से भरपूर है और इस फिल्म में अभिनेता एक कैदी के किरदार में नजर आने वाले हैं। वहीं अभिनेत्री तब्बू का पुलिस ऑफिसर का रोल में दिखने वाली है और फिल्म के टीजर की शुरुआत अजय देवगन से होती है और जिसके बाद ही अजय देवगन कुल एक्शन में नजर आते हैं। बाद में अभिनेत्री तब्बू की एंट्री होती है और जहां उन्होंने लोग बोले और घुसट समझते रखते हैं और फिल्म की कहानी ड्रग माफिया को लेकर बनाई गई है। आपको बता दें कि film Bhola south blockbuster film Kaithi के रूप में बनी हुई है और वह निर्देश में बनाई गई है। साउथ की फिल्म कैथी के अभिनेता कार्ती कार्ती शिवकुमार के मुख्य किरदार निभाया था और फिल्म लोगों को काफी पसंद आई थी। तीस मार्च को रिलीज होगी फिल्म भोला। फिल्म अजय देवगन के साथ अभिनेत्री तब्बू भी मुख्य भूमिका में दिखने वाली है और इससे पहले अजय देवगन और तब्बू साल दो हज़ार बाईस में आई फिल्म दृश्यम दो में नजर आए थे। इसके अलावा दीपक डोबरियाल और शरद केलकर की दिखाई गई थी और अजय देवगन ने इस फिल्म का निर्देशक भी किया है और फिल्म तीस मार्च को सिनेमाघरों में नजर आएगी। ट्विटर पर कंगना रनौत की हुई वापसी। अभिनेत्री कंगना रनौत का ट्विटर अकाउंट पिछले साल ही निलंबित किया गया था, लेकिन अब क्वीन को माइक्रो ब्लॉगिंग साइट पर वापस हो गई है और कंगना ने हाल ही में अपनी टीम द्वारा प्रारंभित एक ट्विटर अकाउंट में ट्वीट किया गया है और ट्विटर पर अपनी वापसी का ऐलान भी किया है। अभिनेत्री ने इस ऐलान से सभी फैंस को बहुत खुश भी दिखाई दे रहे हैं और कंगना ने अपनी टीम से ट्विटर हैंडल पर ट्वीट करते हुए लिखा है, सभी को नमस्कार, जहां पर वापस आकर अच्छा लग रहा है। कंगना रनावत ने फैंस लगातार अभिनेत्री के ट्विटर को ट्वीट कर रहे हैं और इसके साथ ही उन्हें इस पोस्ट पर कमेंट करते हुए खुशी भी जता रहे हैं। कंगना रनावत सोशल मीडिया पर प्लेटफॉर्म पर ट्वीट को लेकर बीते दिनों काफी चर्चाओं में बनी हुई थी। दरअसल ट्विटर की मकान टेस्ला प्रमुख एलन मस्क द्वारा संभाले जाने के बाद ही कंगना रनौत ने उम्मीद जताई थी कि वह जल्द ही ट्विटर पर वापसी कर सकती है और वैसा ही हुआ। इतना ही नहीं, कंगना ने एलन मस्क को भी तारीफों के पुल बांधे थे और बता आपको बता दें कि कंगना रनौत की पिछले एक साल से अपनी आधिकारिक इंस्टाग्राम हैंडल के जरिए लोगों से जुड़ी थी और क्योंकि नौ मई दो हज़ार इक्कीस को अभिनेत्री का ट्विटर अकाउंट ज्यादा विवाद को लेकर निलंबित किया गया था और ब्लॉक कर दिया गया था। वर्क फ्रंट की बात करें तो कंगना रनौत ने हाल ही में अपनी फिल्म इमरजेंसी की शूटिंग खत्म की है और फिल्म के नाम ही सबको अंदाज हो गया होगा कि यह अब तक से सबसे राजनीतिक घटना में इमरजेंसी पर आधारित फिल्म होगी। इमरजेंसी में कंगना रनौत देश की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी का किरदार में दिखने वाली है। इस फिल्म में अभिनय अभिनय करने के साथ साथ अभिनेत्री इसका निर्देश भी अब अभिनेत्री भी कर रही है। अब आप हमारे चैनल को अपने मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से M N S news T V app download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त चला है दर्शकों को ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWS पर। नमस्कार।
ये है MNS NEWS network और आप देख रहे हैं MNS NEWS.